Hello friends, how are you guys? I hope आप सब अच्छे हैं और आपके turtles भी healthy हैं जो मेरे आज की वीडियो है to be very really interesting because जो आज मैं आपको कच्छुआ दिखाने वाला हूँ वो एक ऐसा कच्छुआ है that is most exploited और जो हमारे इंडिया के अंदर मिलता है बांगलादेश में मिलता है, पाकिस्तान में भी मिलता है और नेपाल में भी मिलता है और like इंडियन सब कॉंटिनेंट सब जगह मिलता है So, यू जो टर्टल है मैं आपको अभी दिखाता हूँ So you guys can see this is the turtle आप सब लोगों ने ये कच्छुआ दिखा हुआ ये आपकी लोकालिटी में आप कहीं गाउं में रहते है या विलेज के पास रहते है अगर वहाँ पे मार्चीस है जिसको हम बोलते है कि तालाब है वहाँ पे ये कच्छुआ होता होगा पहले मैं आपको उसका नाम बताता हूँ ये हैं इंडिया फ्लैप शेल्टर पर अभी दिखता है ये कच्छुआ या आपके पास आया है तो आप उसे किसी सेफ जगह जैसे की नदी या तालाब में छोड़ दो अगर आप किसी के पास भी देखते हो ये आपके किसी रिलेटिव के पास या अपने किसी फ्रेंट्स के पास देखते हो और वेरेवर यू आर इन वेरेवर पार्ट्स अफ इंडिया यू आर आप इनको वाइल में दुबारा रिलीज कर दो क्योंकि ये वाइल में ही चलेंगे और अभी आप इनको रिलीज कहां पे करें तो फ्रेंट्स आप इनको बहां पे रिलीज करें जहां पे बहुत ज़्यादा वाटर प्लांस हो वाटर हाई सींथ हो और ऐसे मतलब की जड़ी बूटियों जो पानी के पास आपको मिलती है वो ज़्यादा हो तो आप उनको उस एन्वारमेंट में छोड़ दे ये वहाँ पे रह लेगा ये बहुत ही प्यारा कच्छुआ है ये हाम नहीं पहुचा था है और दूसरी बात ये फूल ग्रोथ कच्छुआ है इनसे ज़्यादा ये कच्छुआ बड़ा नहीं होता और ये ए दूसरे तालाब की खोज करते हैं पर जब ये हमारे घरों के आसपास से गुजरते हैं तो लोग पकड़कर इनको एक्वेरियम में डाल देते हैं लेकिन रियालिटी ये है कि ये कच्छुए जो है वो मड के अंदर रहना पसंद करते हैं इनको कीचड़ वाला पानी बहुत ही प्यारे कच्छुए होते हैं दीखने में थोड़े से अलग लगते हैं और एक चीज और फ्रेंस ये सौफ्ट शेल टर्टल होते हैं सौफ्ट शेल इसलिए कहते हैं कि इनको जो शेल होती है ये दूसरे कच्छुए से सौफ्ट होती है अभी ये डर रहा है बट इ जाएंगे, क्योंकि जो लोग ये वीडियो देख रहा है, इनको ये तो पता चल जाएगा कि ये captivity में नहीं रहते हैं, इनको wild पसंद है, these are the most exploited turtle, ये कच्छुए मिलते हैं हमारे यहां, क्योंकि इसका natural habitat है, जो कि इंडिया की जो ponds है, जो मर्चोस है, जो stream है, वहां पे रहना इनको ज्यादा पसंद है, जब आपको ये कहीं पर मिले, तो इनको अपने पास मत रखो, क्योंकि ये रह नहीं पाते, well, this is probably on thing, बहुत सालों से मानते आ रहा है, कि कच्छूओं को अपने घर पे रखना सूब माना जाता है, और उन कच्छूओं से धन धान आता है, तो दूर करे अपना ये ब्रहुम, क्योंकि ये एक मीत है, जैसा मैंने आपको आगे बताया, कि ये एक ऐसा जीव है, जो captivity में रह नहीं सकता, और अगर आपका motive अपना turtle को हाम पहुचाने का नहीं है, और आप उसके लिए कुछ best करना चाहते है, तो please उसे wildlife में release कर दे, if you want to give something best to your turtle, तो आप please क्यों ना इनको वाइल में ही release कर दे, यही मेरा message है, so इस चीज पर जान दे कि just if you find a turtle, just relief them in while, this is my message to all, अब भी यह भाई साब बाहर तो आएंगे नहीं, क्योंकि यह डर रहा है, पर इनको यह पता नहीं है कि यह यहाँ पे safe है, because I won't spare that person, because I love turtles, तो इसलिए मुझे वीडियो बनाना पड़ा, मुझे भी turtles पसंद है, पर मैं भी इनको safe जगर छोड़ रहा हूँ,